सामने आया है इंटरव्यू maxtern के पिता का, यानी कि sagar thakur, जो कि एक यूट्यूबर है, जिनका हाल ही में elvish yadav के साथ एक बहुत बड़ा केस हुआ, कंट्रोवर्सी हुई, जहां Elvish ने उन्हें खूब पीटा और इस लड़ाई के बाद उन्होंने पुलिस कंप्लेंट भी की। अब maxtern से इंटरव्यू करने तो यहाँ पर मीडिया वाले गए थे और इसी बीच उनके पिता से भी बातचीत हुई, जहां पर उनके पिता ने खुलकर अपनी बात को सामने रखा है और ये कहा है कि उन्हें अपने बेटे के लिए लग रहा है डर। वो ये सोच रहे हैं कि अगर कल को उनके बेटे के साथ या उनके पूरे परिवार के साथ कुछ हो गया तो क्या होगा, और इसका पूरा जिम्मेदार अगर कोई होगा तो वो elvish yadav. जी हाँ, उनके पिता ने क्लियरली कह दिया है कि elvish yadav ही जिम्मेदार होगा अगर उनके परिवार या उनके बेटे maxtern के साथ कल को कुछ भी हो जाता है। ऐसे में बता दें इसी के साथ आपको कि उनका ये कहना है कि maxtern बात को सॉल्व करने गया था, जो भी सोशल मीडिया पर इन दोनों की आर्ग्यूमेंट चल रहे थे उस बारे में, लेकिन Elvish ने maxtern पे सीधा हाथ उठाया। कुछ भी सही नहीं समझ पा रहे हैं इस वक्त maxtern के पिता जो उनके बेटे के साथ हुआ है, और वो चाहते हैं कि उनके बेटे को इसका इंसाफ मिले और maxtern के साथ जो गलत चीज़ हुई है elvish yadav उसका खामियाजा भी भुगते। लेकिन वो ये भी कहते हुए नजर आए कि पुलिस में जो कंप्लेंट हुई उसके ऊपर पुलिस ने अभी तक कोई एक्शन नहीं लिया है, जिसके ऊपर पूरी कार्रवाई होनी चाहिए। ऐसे में अब पुलिस वालों ने भी एक क्लियर स्टेटमेंट दे दिया है कि जो maxtern ने कंप्लेंट की है उसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन चल रही है, लेकिन मामले को दो दिन हो चुके हैं और पुलिस ने अभी तक कुछ भी, अ, सबूत होने के बाद ना ही इन्वेस्टिगेशन में maxtern को पुलिस स्टेशन बुलाया और ना ही elvish yadav को। क्या कहेंगे इस बारे में आखिर आप सभी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर लिख के बताएगा। वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब के बिना बिल्कुल भी ना जाएं।